Coronavirus लगातार अनियंत्रित होता हुआ नजर आ रहा है और यही वजह है कि कोरोना वायरस के संक्रमण के मामले हर दिन एक नया रिकॉर्ड कायम कर रहे हैं। पिछले 24 घंटों में कोरोना ने सारे रिकॉर्ड तोड़ते हुए एक लाख पंद्रह हजार से ज्यादा संक्रमण के मामले दर्ज किए गए हैं और मरने वालों का आंकड़ा पहुंच चुका है 600 के पार। ऐसे में देश के अलग-अलग राज्य अलग-अलग तरह के प्रतिबंध लगा रहे हैं ताकि कोरोना को किसी न किसी तरीके से नियंत्रित किया जा सके। कहीं मिनी लॉकडाउन लग रहा है तो कहीं नाइट कर्फ्यू और अलग-अलग जगह पर दिशा निर्देशों को सख्त कर दिया गया है। लेकिन जिस तरीके से कोरोना के मामले अनियंत्रित होते हुए आगे बढ़ रहे हैं, उसको देखते हुए संपूर्ण लॉकडाउन पर भी चर्चाएं हो रही हैं। लेकिन लॉकडाउन पर बड़ा बयान दिया है WHO की सीनियर साइंटिस्ट सौम्या स्वामीनाथन ने, जिन्होंने कहा है कि संपूर्ण लॉकडाउन के अंजाम खतरनाक साबित हो सकते हैं। साथ ही दूसरी लहर को नियंत्रित करने के लिए उन्होंने लोगों की भूमिका पर भी जोर दिया है। लेकिन लॉकडाउन को भयानक परिणाम वाला सौम्या स्वामीनाथन ने क्यों बताया है, बताएंगे आपको ये तमाम बातें इसी वीडियो में। नमस्कार, मैं हूं आपके साथ श्रेया बहुगुणा और आप देख रहे हैं newstak. दरअसल अंग्रेजी अखबार the Indian express से बात करते हुए WHO की चीफ साइंटिस्ट सौम्या स्वामीनाथन ने यह कहा कि हो सकता है कि आने वाले दिनों में हम कोरोना की अलग-अलग लहरें देखें। साथ ही उन्होंने ये भी कहा कि तीसरी लहर के बारे में सोचने और पर्याप्त लोगों को टीका लगाए जाने तक हमें दूसरी लहर का सामना करना होगा। इस महामारी में पक्का कई और लहरें भी हो सकती हैं। आपको ये भी बताते चलें कि WHO की चीफ साइंटिस्ट ने कोरोना वायरस की रोकथाम के लिए वैक्सीन पर भी जोर दिया है। साथ ही उन्होंने ये भी कहा कि कोविशील्ड में अगर 8 से 12 हफ्तों के बीच का गैप दिया जाएगा तो शरीर में रोग प्रतिरोधक क्षमता ज्यादा अच्छी तरीके से डेवलप होगी। हालांकि लॉकडाउन को लेकर उन्होंने ये कहा है कि अगर किसी भी देश में संपूर्ण लॉकडाउन लगता है तो ये कोरोना के प्रसार को रोक नहीं पाएगा, बल्कि ये सिर्फ पॉज कर देगा। और सिर्फ WHO की चीफ साइंटिस्ट ही नहीं बल्कि पूरे विश्व भर के और भारत के एक्सपर्ट्स का भी ये मानना है कि लॉकडाउन से कोरोना की स्थिति थमेगी नहीं। विशेषज्ञों ने पुणे का एग्जाम्पल देते हुए कहा कि बीते साल लॉकडाउन के दौरान भी पुणे में कई हॉटस्पॉट थे, आंशिक रूप से ही सही। जैसे ही लॉकडाउन हटा आंकड़े फिर बढ़ना शुरू हो गए। तब 10 दिनों के लॉकडाउन ने भी मदद नहीं की थी, आंकड़े लगातार बढ़ रहे थे। लॉकडाउन के दौरान भी कम्युनिटी ट्रांसमिशन के चलते वायरस इलाके के छोटे समूह में फैलेगा। जैसे ही लॉकडाउन हटाया जाएगा ये और तेजी से फैलेगा। और इसकी सबसे बड़ी वजह यह है कि लॉकडाउन के तनाव के बाद लोग ज्यादा लापरवाह हो जाते हैं। आपको बताते चलें कि भारत ने कोरोना की पहली लहर सितंबर में देखी थी और मार्च 2021 से कोरोना के मामले एक बार फिर से बढ़ना शुरू हो चुके हैं, जिसकी वजह से हम कोरोना की दूसरी लहर झेल रहे हैं। इसी वीडियो में हम आपको बताते हैं कि वो कौन-कौन से शहर हैं या फिर कौन-कौन से राज्य हैं जहां पर कोरोना को लेकर नियमों को सख्त कर दिया गया है। आपको बता दें कि दिल्ली, महाराष्ट्र, गुजरात, मध्य प्रदेश, पंजाब, छत्तीसगढ़, राजस्थान, हिमाचल प्रदेश, चंडीगढ़, ओडिशा और उत्तर प्रदेश में दिशा निर्देशों को सख्त कर दिया गया है। तो चलिए सबसे पहले बात करते हैं महाराष्ट्र की। महाराष्ट्र में मिनी लॉकडाउन के साथ-साथ नाइट कर्फ्यू लगा दिया गया है, क्योंकि महाराष्ट्र एक ऐसा राज्य है पूरे देश भर में जहां पर सबसे ज्यादा कोरोना संक्रमण के मामले सामने आ रहे हैं।
इसके अलावा राजधानी दिल्ली में भी लगातार पॉजिटिविटी रेट पाँच प्रतिशत के पार पहुँच चुका है, जिसकी वजह से केजरीवाल सरकार ने नाइट कर्फ्यू का ऐलान कर दिया है। इसके अलावा गुजरात, जो कि महाराष्ट्र से सटा हुआ है, वहाँ पर भी लगातार कोरोना अनियंत्रित होता हुआ लोगों के बीच में फैल रहा है, जिसके चलते गुजरात के 20 शहरों में नाइट कर्फ्यू लगा दिया गया है। शादी के समारोह में 100 से ज्यादा लोगों को अनुमति नहीं होगी और 30 अप्रैल तक पूरे प्रदेश भर में किसी भी तरह के भव्य आयोजनों को अनुमति नहीं दी जाएगी। अब बात करते हैं मध्य प्रदेश की। मध्य प्रदेश में तीन शहर हैं जो कि सबसे ज्यादा कोरोना की चपेट में हैं। वो शहर हैं इंदौर, भोपाल और जबलपुर, जहाँ पर हर संडे को लॉकडाउन लगाने का फैसला किया है। इसके अलावा मध्य प्रदेश की सरकार ने संकल्प अभियान शुरू किया है, जिसके तहत लोगों को तीन बातों का खास ख्याल रखने का अभियान चलाया जाएगा और जो कि 23 मार्च से चलाया जा रहा है, जिसमें लोगों को फेस मास्क पहनने की अपील की जा रही है, सोशल डिस्टेंसिंग रखने के लिए अपील की जा रही है और अपने हाथ बार-बार धोने या फिर सैनिटाइज करने की अपील की जा रही है। अब बात करते हैं पंजाब की। दरअसल पंजाब में 2500 से ज्यादा हर दिन नए केसेस दर्ज किए जा रहे हैं। आपको बता दें कि पंजाब में ही सबसे पहले यूके वेरिएंट, जो कि सबसे ज्यादा संक्रामक कोरोना का वेरिएंट है, वो पाया गया था, जिसकी वजह से अलग-अलग जिलों में नाइट कर्फ्यू लगा दिया गया है। और अब बात करते हैं छत्तीसगढ़ की। आपको बता दें कि छत्तीसगढ़ का जो दुर्ग जिला है, वहां पर सबसे ज्यादा केसेस पूरे देश भर में रिकॉर्ड किए जा रहे हैं और यही वजह है कि छत्तीसगढ़ के दो जिलों में पूर्ण तरीके से लॉकडाउन लगाने का फैसला किया गया है। सिर्फ यही नहीं, छत्तीसगढ़ के रायपुर में भी नाइट कर्फ्यू लगा दिया गया है। इसके अलावा बात करते हैं राजस्थान की, जहां पर राजस्थान में भी लगातार कोरोना के केसेस बढ़ते हुए नजर आ रहे हैं, जिसकी वजह से 6 से 19 अप्रैल तक नाइट कर्फ्यू का ऐलान किया है राज्य सरकार ने। इसके अलावा हिमाचल प्रदेश, जो कि पंजाब से सटा हुआ राज्य है, वहाँ पर भी कोरोना के केसेस लगातार बढ़ रहे हैं और इस वजह से राज्य सरकार ने वहाँ पर भी नाइट कर्फ्यू लगाने का ऐलान किया है। और अब बात करते हैं चंडीगढ़ की। चंडीगढ़ में भी लगातार कोरोना के केसेस बढ़ रहे हैं, इसकी वजह से चंडीगढ़ में भी नाइट कर्फ्यू लगाने का ऐलान कर दिया गया है। इसके अलावा उड़ीसा में भी अलग-अलग जिलों में नाइट कर्फ्यू लगाने का ऐलान किया है। और जिस तरीके से WHO की चीफ साइंटिस्ट सौम्या स्वामीनाथन ने बताया कि कोरोना से अगर नियंत्रण पाना है, दूसरी लहर को अगर काबू पाना है, तो जिम्मा लोगों के हाथ में ही है। अगर आप किसी नाइट कर्फ्यू वाले राज्य या फिर जिला में रह रहे हैं, या फिर अगर आपके राज्य में कोई नाइट कर्फ्यू नहीं भी लगा है, तो भी आपको अपना खास ख्याल रखना है। आपको यह भी बताते चले कि उत्तर प्रदेश में भी योगी सरकार हरकत में आ गई है और यही वजह है कि फिलहाल 1 से 9 तक के स्कूलों को बंद करने का फैसला लिया गया है। और इलाहाबाद हाईकोर्ट ने भी योगी सरकार से लॉकडाउन, नाइट कर्फ्यू या फिर मिनी लॉकडाउन के बारे में पूछा है। इसीलिए आपको क्या करना है, आपको अपना ख्याल रखना है ताकि आप लॉकडाउन, मिनी लॉकडाउन या फिर नाइट कर्फ्यू जैसी सिचुएशन से बाहर निकल पाएं। आपको फेस मास्क लगाए रखना है, सोशल डिस्टेंसिंग का पालन करना है और अपने हाथ बार-बार धुलते रहना है। मंडे टू फ्राइडे मैं इसी तरह की वीडियो आप तक लाती रहूंगी। अगर आप भी किसी टॉपिक के बारे में जानना चाहते हैं तो कमेंट बॉक्स पर जरूर बताएं।